आमाद्मी पार्टी ने प्रदेश में चुनावी माहुल तयार करना शुरू कर दिया है आपके प्रमुख वा दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विन केज्रिवाल रविवार को पंजाब के लुधियाना में आएंगे किसानों ने राजनितिक दलों को आगरह किया था कि वह अभी चुनावी सभा या रैली ना करें इसलिए केज्रिवाल भी लुधियाना दौरे पर कोई रैली या सभा नहीं करेंगे अर्विन केज्रिवाल लुधियाना में प्रेस कॉन्फरेंस करेंगे संभावना जताई जा रही है कि वहलुध्याना में कुछ प्रमुख लोगों के साथ बैठक कर सकते हैं आमाद्वी पार्टी के मीडिया प्रभारी दुपिंदर सिंग ने इसकी पुष्टी की है उन्होंने बताया कि 26 सितंबर को केजरिवाल एक निजी होटल या फिर मैरिज पैलेस में पत्रुकारों से बात करेंगे बताया ज़ा रहा है कि केजरिवाल इस प्रेस कॉन्फरेंस में भी अपने चुनावी एजेंडिंग को रखेंगे और कुछ नया एलान कर सकते हैं इससे पहले वह फ्री बिजली देने का वादा प्रदेश मासियों के साथ कर चुके हैं विधान सबा चुनाव 2022 में आम आदमी पार्थी की महिला विंग की एहम भूमी का रहेगी महिलाओं को पार्थी विशेश जमिदारी देने जा रही है यह जानकारी आप महिलाओं की प्रदेश अध्यक्ष राजविंदर को और थ्यारा ने दी थ्यारा इन दिनों महिलाओं को मजबूत बनाने में जुटी हुई है इस पीच दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विं केश्रिवाल लुध्याना के दौरे पर पहुशने वाले है रविवार को वे लुध्याना के दौरे पर रहेंगे और जानकारी मिल रही है कि इस बीच वो कोई रैली या फुर जनसभा नहीं करेंगे बलकि एक प्रेस कॉंफरेंस वो आयूजित कर सकते है और ये भी पूरी संभावना जताई जा रही है कि अर्विं केश्रिवाल अपने लुध्याना दौरे के दौरान कई बड़ी घोशनाए कर सकते है इससे पहले जब विं मोगा पहुँचे थे तो उन्होंने प्रदेश वासियों से फ्री बिजली देने का वादा किया था अब इस मसले पर भी चर्चा के शुरूआत कर लेते हैं दो महमाने समय हमारे साथ जुड़े हुए है भाटी जंता पार्टी के प्रवक्ता अश्वनी शाही जुलगातार हमारे साथ बने हुए उनके अलावा वैभव जैस्वाल जी समय हमारे साथ जुड़ गए है जो कि आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता हैं दोनों ही मैमानों का सुभागत है अन्बी नियूस पर बड़ी बात ये कि आप दोनों की पार्टीयां जो है अभी पंजाब की सत्ता से काफी दूर है बैसे में वैभव जैसवाल जी अर्विन केज्रिवाल आ रहे हैं कलुध्याना क्या कुछ उमीद की जाए किस तरह की घोशनाएं उनके द्वारा की जा सकती हैं और कितना मजबूत इस समय आप अपनी पार्टी को पंजाब में देख रही हैं वैभव जी देखे अपनी अंद्रूली अंद्रूली लगाई के वज़े से खत्म हो चुकी है और देख में इस समय कॉंग्रेस की जो सबके सामने में लेकिन जो आमदी पार्टी की स्थिति आज उत्तरप्रदेश पंजाब, गोवा इन तमाम राज्यों में उत्रा खंड में बन रही है उसका एक मात्र जो कारण है वो दिल्ली मॉडल है आपने देखा कि दिल्ली के अंदर किस तरीके से अर्विन केजरिवाल जी ने उसकी सरकार ने लोगों के हिच के लिए लोगों की जन समस्याइं जो थी, जन मुझे जो थे उसके काम किया और आज पंजाब के लोग भी उन समस्याओं से जूज रहे हैं आज पंजाब के लोग भी चाहते हैं कि अर्वीन केजिरिवाई जीका दिल्ली मॉडल पंजाब में भी लागू हो और हमें समधन पंजाब के लोगों कहीं मिल रहा है। पंजाब के अंदर जो आज परिस्टी बनी हुई है। उसमें हम आपसे एकड़म इस बात से असथ होगे करें कि हमारे जो गड़बंदन जलता के साथ इस बार हुआ है। और पंजाब की जो लोगों की जो मंसा है, जो आकान साए हम से दिल्ली मॉडल को लेकर वो हम दिल्ली मॉडल पंजाब की लोगों को भी देने का कारे करेंगे। चाहे वो विजली का माम लाओ, आपने देखा कैसे अर्विन के लिवाल जी ने खुद कहा कि हमारी सरकार बनते ही 300 विजली ब्री जाएगी। यहां तक की जो बकाय दिल है, वो माप किये जाएंगे, 24 घंटे विजली की बात है। आने वाले समय में अर्विन जी एक बहुत बड़ी घोसा करने जा रहे है पंजाब के लोगों के लिए और वो आपको जल्द मालूम हो जाएगा। और हमारा समय जैसे से चुनाओ के आएंगे, हमारा पंजाब को लेके यह विजन है। वो समय पे आपको अर्विन जी द्वारा और हमारे मैनिसेस्ट्रों द्वारा जरूर दिया जाएगा। और इस बार पंजाब के लोगों ने पूरा मन बना लिया। जो के लिए उस्तर प्रदेश हो, चाहे पूरा देश हो। जनता पार्टी और कांग्रेस की जो नूरा कुस्ति हर राज्यों में और देश में चलती थी, एक बार तुम सासन करें, एक बार हम सासन करें, इस नीटी को जो है, एक इस दिख्ये के दो पहली हुए ये दोरो पार्टियां, इसको अब जनता भली बाती समझ चुकी है, और जनता एक मजबूत लिकल की तलास करें थी, जो उसका विकल, अब जो है, आमादी पार्टी पे जासे खत्म होता हुआ, पंजाब की जनता ने महसूश कहा है, खत्म होगा है, हमारे जनता समय चाहिता है, वह में मिल जया है, ठीक ठीक है, अश्विनि शाही जी मैं आपका र जाविदारी ठोक रही है, भारती जनता पार्टी कहां है? लडने के, वहाँ पर जो है, अपनी मजबूती दिखाने के, और हम जरूर दिखाएंगे, रही बात दूसरे दलों की जिसमें हम आदी पार्टी प्रभुख है, हमारे साथी ने जो है, अभी कहा कि हम ने ये किया, दिल्ली का वो है, हम वहाँ भी करेंगे, दिल्ली मॉडल, दिल्ली मॉडल, उसको ही कहा है, दिल्ली मॉडल, दिखिए देश में आत्म निर्भरता पढ़ाने के तरफ, अगर एक तरफ से एक मजबूत प्रधान मंत्री के द्वारा किया जा रहा है, आज पूरे विस्टो की नजर है, चाइना भी नजर बना कर रखे हुए उस प्रध कर रहे हैं, दूसरा हर प्रदेश में जाकर, इनका पहली घोतला होती है कि फिरी बिजली देंगे, फिरी पानी देंगे, भाई ये तो बताओ, उसके लिए पैसे कहां से आएंगे, आप उद जन्रेट की जिए, दो करोन का राज्य चलाना, पल्लमी जी, हम लोग इन से कही करेंगे, दोनों को मौका में लेगा, दोनों एक एक करके बात करेंगे, मैंने इनके मीच में नहीं बोला, ये सुन लेंगे, वैभाव जी, अश्विनी शाही जी को आप अपनी बात रख लेने दीजे, उसके बाद मैं आपके पास तुरंत लोटूंगी, सवाल बहुत हैं, पहले उनकी बात कंप्लीट हो जाएं, बताए जाही जी, अभी ये लोग कहते हैं, ये लोग बताते नहीं हैं कि ये पैसे कहा से आएंगे, दो करोण के जंता पर सब्ता करके और 24 करोण उस्तर परदेश में हैं, पंजाब में भी आट-साट-सकरोण की जंतां क्या है, वहा पंजाब में पिछले सिनौव में इनका नारा था कि नसे के खिलाब हम काम करेंगे, और वहां मजीथिया जो वहां पर मंतरी हुआ करते थे, वो नसे के ही सौदागर थे, नसे के ब्यापारी थे, उनके खिलाब जब मुकदबा चल रहा था, कोट में केस था, तो केजरिवा और वहां पुक्पाल खेरा ने नाराज़ी जताई, कि हम लोग इसी बर आये थे, कि हम नसे का विरोध करेंगे, पंजाब में नसा बहुत है, उस्ता फुक्ती कराएंगे, लेकिन आप उसी नसे के सौदागर से माफी मांग रहे हैं, तो हम लोग आगे क्या करेंगे, तो य इन्होंने लीपा पोता और आम आदमी पॉली क्लिनिक का बोड लगा कर उसको अस्पता लखना कर चालू कर दिया, यह इनका है वहां का विकास, दूसरा इन्होंने एक आर्टी आई में मांगा गया है, दो साल में इन्होंने 28 नौकरियां दी है, पर लिए वो मेरा अगला स सवाल लीजिए, बताइए वैभफ जी, 2019 और 2020 में सिर्फ 28 बिरोजगारों को ही नौकरी दी गई है, जबकि आपने तो जॉब पोर्टल लांच किया था, और यही जॉब पोर्टल जो है, अर्विन केच्रिवाल उत्राखन में बादा करके आएं, कि ऐसा ही पोर्टल हम उत् इस बात का देंगे? वैभफ जी, आप तमाम बाते रख रहे थे सर, कि आप बिजली को लेकर जो बाते कह रहे थे, और तमाम बाते हमने आपके सुनी, लेकिन आपको वेरोजगारी पर भी तो जवाब देना होगा ना, क्योंकि उत्राखन में तो आप उसी का वादा करके आएं, और हमें ये भी इस तरीके से तिर्मिलाग थे, घरघर रातन पहुचानी की जो योजना थी, होम बिलिवरी वाली, उसमें इन्हों ने किस तरीके से अरंगार रगाया, इसमें मुझे इस बहस में जाने की जुरुत नहीं है, चिर्प उस अकेली योजना से हज्जारों युवाओं को नौक कोड़ उतरता है, उनसे कोड़ सबल जब नहीं होता है, आज 30,000 फिलो ड्रस उतरा है, कल को अगर वहाँ पे हतियार उतर जाएंगे तो उसका जिम्मेदार कौन होगा, देश की सुरक्षा कहते लोगों के हाथ में ये देश को लोगों समझा परेगा, ये देश को जाते पा गोलने को सायर नहीं होते है, कल को महीं उसी पोर पे, आज वो पोर इन्हों ने देश की संपक्ति को बेश दिया है, उस पोर पे कल को हतियार उतरने लगेंगे, ये कौन डेखने वालागा, आज 30,000 फिलों के पीछे इतना साया होगा, ये इसका जवाब कौन देगा, तो द हमने जो वादा किया, वो संकल पत्र हमारे में घीचा समान होता है, हमने वादा किया, तो उसकी पूरी रूप रेखा, हम बना के चलते हैं कि हमें कैसे करना है, अगर हम 70 वादे करते हैं, तो हमें 70 पूरे करते हैं, कम नहीं करते हैं, इनके तरह जूबले बाजी नहीं करते कि पंद्रा लाख नौक्रिया दे देंगे और आज उत्तरफदेश के अंदर देख लिए डवल इंजन की सरकार चलना है इनकी इस करीचे से बेरोजगार राज लाथी खाता है लग लुगान होता है यह मुझे बतानी जिरोत में है लखनाओ के अंदर आप किसी को भी भेज कर सकते हैं कि इनको गार्डेन में आज भी धरना चलना है जिनसे इन्होंने वादा किया था महिला सिक्षा मित्र सा मानी चाहिए इन लोग को कि एक चुहादिन महिला सिक्षा मित्र अपना सिर मुडवा लेती है इनके राज में ये चलना है डवल इंजन की यहीं सरकार इनकी हैं लेकिं हमने अगर पाट की वादा कि हम लेकिन हम दूते के लोगों को जनता को समझना पड़ेगा और पंजाब की जनता ने इस वर्मन बना लिया है अगर आपको लगता है कि इस पार आप पंजाब में कमाल करके जाएंगे तो बहुत शुब कामना है आप जो भी वादे कर रहे हैं वो जरूर पूरा हो हम तो यहीं उमीद करेंगे अश्मिनी शाहे जी एक इल्जाम दो इल्जाम दरसल दो इल्जाम पहला तो यह कि दिल्ली में आप उने पूरी सरकार नहीं चलाने दे रहे हैं आप बीच बीच में कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं उनके साथ इस वज़े से वो परेशान है और दूसरी सबसे बड़ा उन्होंने इल्जाम लगा दिया कि घरगर राशन योजना में आपने इतना अडंगा अटकाया अगर आप अडंगा नहीं अटकाते तो हजारों यूवाओं को नौकरी मिल जाते हैं शाही जी यानि कि दिल्ली का जो यूवा बेरोजगार है उसक सुना है और मैंने पॉइंट जवाब देगा हैं वेरोजगारी की बात सुरू करते हैं देखिए अभी आपने भी मैंने भी एक सवाल उठाया कि 28 नौकरियां दो साल में अगर इन्होंने दिया है घरका रासन अगर इन्होंने यह पहुंचाते तो अनुशकार देदे यह ल क्ति दिए बात फॉसograf की बात है पल्ली जी आपको भी याद होगा जब केज रिवाल जी मुक्ह मंतरी बनें थे टून और बादा किया था हम घर नहीं लेंगे ले लिया, सरकारी, हम गाड़ी नहीं लेंगे, सुरक्षा नहीं लेंगे, हम लेंगे. इन्होंने कहा कि भारत में मुख्य मंतरी, प्रधान मंतरी, MP, MLA फिरी बिजली लेते हैं, हम फिरी बिजली दे रहे हैं. इन्हों ने क्यों नहीं एक उधारन पेश किया, कि अगर मैं कह रहा हूं कि मैं प्री का नहीं कुछ लूँगा, ना सुरच्छा लूँगा, ना घर लूँगा, ना अपनी गाड़ी से मैं बैगाइनायार से चलता था तो उसीह चलूंगा, तो चलते से एक माडल पेस करते, उताहरण पेस करते, वो उन्होंने नहीं किया, तो यहाँ पर इनका यह दावा जूता हो कि यह हवा हवाई बाते करते, दूसरा वीजेपी राष्ट द्रोही पार्टी, आप एक सर्वे करा लिजिए, पूरे देश में कि आज के दिन में भारतिय जन्ता पार चेहले, पैलट पेस कर दो में, तो 堅 मैं किया आपको, इन्होंने क्या काता है, कि हाँ मैं आर्किस्ट हूँ, किस ने काทा, यह केजरिवाल तो जो बिक्त यह कहता है आराजक हूं है वह भारती इंदा पार्टी को राच जो ही पार्टी कहेगा यह तमगा इन से नहीं चाहिए उसके बाद इन्हों बेचने का काम नहीं किया है हमने उसको लीज पर दिया है एक मुस्त पैसे आये हैं सरकार का हजाना भरा है उसके हमसामरीक मजबूत बाद दरिश्टी से आंतरिक दरिश्टी से हुए है और जो यह ड्रग्स पकड़ा गया है यह हमारी एजंसिया वहां तैनाती तनमेसा से ब्यापारी को हमने दे दिया वहां पर व्यापार एक साथ एक सो करोड़ आ जाए एक लाग करोड़ आ जाए उसने दिया वह चलेगा वहां पर लोग नहीं कुछ कर रहे हैं यह एक इनका एक मुद्दा था तीसरा मैं और कहना चाहूंगा इन लोगों को अभी सैशोकाल है इनको दिल्ली में वही मैंने का दो करोड़ जनता के बीचे पलवी जी ये लोग सत्ता करने क्या ये एक सभासत की तरह और एक मेर की तरह भी वहां है ये बाहर फड़ा रहे हैं कि कैसे निकले अब इनको पता चल रहा पंजाब में कि क्या बिरोध होता है पार्टी के अंद पानी लगा हुआ था कैसे क्या था इन लोगों ने दिल्ली को यही दिया है और ये दूसरे को सबना दिखा रहे हैं इसलिए हवा हवाई बातें कौन करता है वह आप दिक है बताइए वाभाव जी दिल्ली मेरट का भी बनाया था ना आपने ये ये सड़क देख लिजे अस पर चले जाएगा उस रोट पे पहले अपने गिरिबान में देख लिया करिया सुनी जी और अपी अपी सरकार की जो तरीकें उनको देख लिया करिये लीज क्या होता सुनी जी इस का मतलब आप उसका सौमित तो खोच उके बेच रही सकते हैं और आप आप देख जंता को क् आप अउसके स्क्रा भारे जिज कभूज दीक यहां सुनी जी तेम पार भाष्ष समय है 3व स्क्राइब कर द मुढम स्क्राइल थार अरू तरस बर में करे पर लिए पर रहे तो पर लाने पर इदेना पड़ेगा उसके लिए में लड़ना पड़ेगा मैंनार्टिस है जनता को घर शुविदा देने के लिए कोई बात नहीं सर आईए आपका पंजाब में स्वागत आईए आप वादे कीजिए अब देखना तो यही है ना कि पंजाब के जनता किस पर विश्वास करती है आप दुनों ही मैमानों का शुक्रियादा करना चाहूंगी तमाम चर्चा करने के लिए आप हमारे साथ जुड़े तो आपको बता दे कि पंजाब के लुध्याना में दिल्ली क के सीम अर्विंद के जुरिवाल पहुंचने वाले हैं कल उनका दौरा है और पूरी संभावना जताए जा रही है कि अपने दौरे के दौरान वे कई तरह के वादे करेंगे अब पंजाब के जनता उन्हें स्विकारती है या नकारती है यह तो आने वाला वक्त ही बताएग स्विकारत जताएग स्वर्ण है